गुड मॉर्निंग। चलो तो शुरू करते हैं आज के इस टॉपिक को। तो देखो, अभी तक हमने जितनी भी बातें पढ़ी, जितनी भी बातें पढ़ी वो हम लोग एक जनरल इंट्रोडक्शन ही पढ़ रहे थे। और देखो, आपकी किताब में जो चीज़ें दी हुई हैं वो एक जनरल इंट्रोडक्शन ही, ही है, जनरल इंट्रोडक्शन ही है अबाउट photosynthesis के बारे में, ठीक है। बहुत सारी वेबसाइटें आप जाएँगे, बहुत सारी चीज़ें लिखते हैं। मुझे एक दो वेबसाइटें पर्टिकुलर बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं उसको काफ़ी टाइम से जो है उन वेबसाइटों को फॉलो करता हूँ। और उन वेबसाइटों में से एक वेबसाइट है खान एकेडमी, ठीक है। मैं नाम थोड़ा अलग लूँगा बट आप लोग समझ गए होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूँ। तो बहुत ही प्रिसाइज और बहुत ही अच्छा मटेरियल वहाँ देखने को मिलता है बच्चों को पढ़ाने के लिए। बेसिकली बच्चों को पढ़ाने के लिए वहाँ से मटेरियल में बहुत ज़्यादा अच्छा मिल जाता है, शब्द बहुत अच्छे अच्छे मिल जाते हैं, मतलब समझाने का जो एक प्रिसाइज मीडियम होता है वो बहुत अच्छा मिलता है वहाँ से। तो अगर तुम लोग को कभी भी कोई भी टॉपिक लगे ना कि समझ में नहीं आ रहा है या कुछ इस तरह की प्रॉब्लम है, तुम उस पर जाओ और बस तुम उसके लिखे आर्टिकल्स को पढ़ते चलो अच्छे से। आर्टिकल्स आप पढ़ते चलोगे और ऑटोमेटिकली आपको जो है वहाँ से वो जो एक बेसिक नॉलेज चाहिए, जो एक अच्छी नॉलेज चाहिए, वो वहाँ पे पर्टिकुलर क्या किया है कि जो आर्टिकल्स लिखे गए हैं वो आर्टिकल्स एक लो लेवल से एक हाई लेवल तक, मतलब एक बढ़िया लेवल तक आपको प्रिपेयर करते हैं। तो ये एक काफ़ी अच्छी बात होती है, क्योंकि अगर आप ये नहीं जब तक समझ पाओगे कि आपको पढ़ना क्या है, फिर आप कितना भी हाई लेवल पढ़ो कोई भी मतलब आपका निकल करके नहीं आता है सामने। अब देखो, यहाँ पे मैं आज जो आपसे बात करने वाला हूँ photosynthesis के अंदर, आप लोगों को बहुत सारी बातें मैंने बताई photosynthesis के अंदर, लेकिन उस सब में से आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट बात ध्यान में रखने वाली थी वो ये थी कि जो लाइट रिएक्शन होती है वो हमारी ग्रेना में होती है। और ग्रेना में क्या होता है, जो थैलेक्वाइड होती है, थैलेक्वाइड के दो पोर्शंस पे होती है आपकी photosynthesis, एक थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन और एक ल्यूमेन। दो जगह आपको लिखना है लाइट रिएक्शन के बारे में। थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन जो होती है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, क्योंकि सारा का सारा जो हमारा पिगमेंट सिस्टम रन करता है वो इसी मेम्ब्रेन के ऊपर रन करता है। किस पे? थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन के ऊपर रन करता है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है, चाहे फिर हमारे एटीपेज चैनल हो या फिर हमारा चाहे रिएक्शन सेंटर हो, ये सब हमें थैलेक्वाइड के मेम्ब्रेन्स पे देखने को मिलते हैं। अब थैलेक्वाइड का मेम्ब्रेन आपको पता है कि कैसा होता होगा, जाहिर तौर पे वो एक मेम्ब्रेन है तो लिपिड से मिलकर के बना होता है, फॉस्फोलिपिड से बना होता है। द फर्स्ट ऑफ ऑल बात आपको यही करनी है। अब जिनको अभी भी नहीं पता चल रहा है कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूं, तो मैं आपको बताना चाहूंगा इस एक सिंपल से नोट वाले डायग्राम से, जो शायद आपको गूगल पे नहीं मिलता है, जो शायद आपको कहीं नहीं मिलेगा, इसको आपको अपने हाथ से प्रिपेयर करना पड़ेगा। मैं फिर से बता रहा हूं, इसको आपको जानना पड़ेगा कि आपने क्या पढ़ा।
किसी ने मैसेज किया हुआ है, चलिए, तो इसको आपको जानना पड़ेगा कि आपने क्या पढ़ा, कैसे पढ़ा, ये आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, जैसा कि मैंने आपको कहा था कि फोटोसिंथेसिस जो होती है वो बेसिकली दो पार्ट में आपकी कंप्लीट होती है। The first one is a light reaction and the second one is a dark reaction. अब मैं जितने भी बातें आपको बता रहा हूं आप उसको अपनी कॉपी ले लीजिए और उसको आप नोट करते रहिए। जहां पे आपको कोई प्रॉब्लम आती है आप बेशक तौर पे पूछिएगा, बट नोट जरूर करिएगा। और बस भगवान करे इंटरनेट कनेक्शंस कहीं से ख़राब ना हो। कोई मुझे मैसेज कर रहा है मेरा बीएससी खत्म हो गया, मैं किस सब्जेक्ट से क्या करूं, बाद में बताता हूं इनको। Okay, so the light reaction and the second one is a dark reaction. अब लाइट रिएक्शन जो होता है आपको पता है कि लाइट रिएक्शन में मैंने आपको कहा था कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जानना है कि what is the light reaction. Light reaction होता क्या है बेसिकली। देखो जो लाइट रिएक्शन होता है, पहली बात ये जो रिएक्शंस होती हैं, जो फोटोसिंथेसिस होता है, फोटोसिंथेसिस को कंप्लीट होने में अप्रॉक्स 14 डिफरेंट टाइप्स के रिएक्शन से होकर के गुजरना पड़ता है। 14 डिफरेंट टाइप के रिएक्शन से होकर के गुजरना पड़ता है। ये बात मैं जस्ट एक आंकड़े के रूप में कह रहा हूं, आपको इसको रटना या लिखना कहीं नहीं है, बस आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। उसमें से जो एक रिएक्शंस, लाइट रिएक्शंस के अंदर जो रिएक्शंस होती हैं, बहुत सारी रिएक्शंस होती हैं, उसी में से एक रिएक्शन लाइट रिएक्शन होती है। लाइट रिएक्शंस के अंदर अगर हम बात करते हैं तो इसके अंदर कौन-कौन से बेसिक स्टेप्स आपको ध्यान में रखने हैं और क्या होता है। सबसे पहली चीज, पहली चीज ये है कि लाइट रिएक्शन जो होती है वो सारी रिएक्शंस जो प्रेजेंस ऑफ लाइट में हो, ठीक है, प्रेजेंस ऑफ लाइट में हो। अब पहली बात तो लाइट रिएक्शन के अंदर वो सारी रिएक्शन जो भी होंगी वो प्रेजेंस ऑफ लाइट में होंगी, मतलब कि लाइट प्रेजेंट रहना उसके अंदर क्या है, कंपलसरी है। और कैसी लाइट, सनलाइट का रहना उसके अंदर मोस्ट कंपलसरी है, because the light reaction change light energy to the chemical energy और ATP and NADPH like something. तो कहने का मत-, मतलब ये है कि आपको लाइट एनर्जी का कन्वर्जन करना है ग्लू, अ, एटीपीज में और एनएडीपीएच में, तो आपको पता है कि जो है उसके लिए आपको डिफरेंट टाइप, जैसे कि मान लो कि आपके बैटरी की लाइट रहती है, राइट, उसको इन्व-, उसको बल्ब वाली लाइट में, मतलब डीसी लाइट को एसी में कन्वर्ट करने के लिए आपका इन्वर्टर होता है। जस्ट उसी तरीके से लाइट रिएक्शंस को या लाइट एनर्जी को जो है केमिकल एनर्जी में बदलने के लिए आपका लाइट रिएक्शंस होता है। अब लाइट रिएक्शन में पहली बात, आप जितनी भी रिएक्शंस पढ़ते हो सारी के सारी रिएक्शंस आपकी लाइट के प्रेजेंस में होंगी, नंबर वन। अब कौन-कौन सी ऐसी रिएक्शंस है जो लाइट की प्रेजेंस में होंगी? The first one is आपको लाइट रिएक्शन में दो तीन रीजन देखने को मिलते हैं। The first one is oxygen evolving complex plus light harvesting complex. ये सारे वो रीजन होते हैं जो हमें लाइट रिएक्शंस के अंदर देखने को मिलते हैं। Light harvesting complex and the oxygen evolving complex, ये वो पोजीशन होती है जहां पे हमारा जो लाइट रिएक्शन की प्रेजेंस में वाटर मॉलिक्यूल का ब्रेकडाउन होता है। क्या होता है? वाटर मॉलिक्यूल का ब्रेकडाउन होता है। The first of all आपको इतनी बात ध्यान में रखनी है कि लाइट रिएक्शन की पहली स्टेप होती है first of all water molecule का ब्रेकडाउन। ये सबसे पहली रिएक्शंस होती है और ये बेसिकली कहाँ होती है? पिगमेंट सिस्टम टू में। कहाँ होती है? पिगमेंट सिस्टम टू में। लाइट रिएक्शन के लिए दो पिगमेंट सिस्टम काम करते हैं। लाइट रिएक्शन के लिए दो पिगमेंट सिस्टम काम करते हैं। एक होता है पिगमेंट सिस्टम टू और एक होता है पिगमेंट सिस्टम वन। जो पिगमेंट सिस्टम टू होता है ये फेमस होता है 680 नैनोमीटर लाइट एब्जॉर्प्शंस के लिए, वेवलेंथ की लाइट को कैप्चर करता है। वहीं पे पिगमेंट सिस्टम वन जो होता है वो 700 नैनोमीटर की लाइट को कैप्चर करने का काम करता है। तो ये बात आपको हमेशा ध्यान में रखनी है कि लाइट रिएक्शन दो, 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 दो पिगमेंट सिस्टम से मिलकर के बना होता है। एक होता है पिगमेंट सिस्टम टू और एक होता है pigment system one. Pigment system two आप जस्ट इसको एक प्लेस मान सकते हो लाइट रिएक्शंस को। लाइट रिएक्शंस जो होती है वो रिएक्शंस में जो जब रिएक्शन कंप्लीट होती है तो वो रिएक्शन दिखने में कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगी। मतलब कि आप अगर जब इसको बनाने के लिए डायग्राम जाएंगे तो आपको ऐसी दिखाई देगी, बट आपको जो है ये कोई स्ट्रक्चर नहीं है। आपको ये कहाँ पे हो रही सारी की सारी रिएक्शन? ये हमारी थैलेक्वाइड के मेम्ब्रेन में हो रही है। थैलेक्वाइड की जो मेम्ब्रेन होती हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती हैं, वहीं पे ये सारी रिएक्शंस क्या हो रही हो रही। मतलब जो हमारा पिगमेंट सिस्टम है वो कहाँ मौजूद है? वो इसी थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन के ऊपर मौजूद है। This is our pigment system two and the segment A one is pigment system one. और ये पूरी रिएक्शन इसी के ऊपर चल रही है। लुक एट this, ये पूरी रिएक्शन इसी के ऊपर चल रही है इस तरीके से। सबसे पहले पिगमेंट सिस्टम वन है और फिर उसके बाद सॉरी पिगमेंट सिस्टम टू है और फिर उसके बाद क्या है हमारा पिगमेंट सिस्टम वन है। अब जो बच्चे पहले इसको थोड़ा सा पढ़ रखे होंगे उनको मेरी बात समझ में आ रही होगी, जो पहली बार पढ़ते हैं उनको समझाना थोड़ा सा मुश्किल पड़ जाता है। ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं मेरी बात? ये हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, आप समझते हो ना प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो गोल गोल सी पूरी आपकी रहेगी। ओके, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है कि हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है एंड प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर ये रिएक्शंस जो हैं वो चल रही। तो आप कहोगे सर ये क्या है, ये लाइन जेड क्या है? ये जेड जो है ये मैंने खींच दिया है, पर जेड पहले से बना नहीं होता। जेड जो है ये एक इलेक्ट्रॉन का पाथवे है, जो इलेक्ट्रॉन यहाँ से ट्रेवल करता है और उसका ये एक पाथवे है जो फाइनली जा करके पहुंचता है eight N A D P H तक। कहाँ पहुंचता है? N A D P H तक पहुंचता है।
तो ये जो पाथवे इलेक्ट्रॉन का है, यही जो है जेड शेप का बनाता है, जिसको हम लोग दूसरे नाम से जेड स्कीम के भी नाम से जानते हैं। इसीलिए ये जेड बनाना ज़रूरी था। मैं फिर से आपको बता रहा हूं कि लाइट रिएक्शन के अंदर आपको इसी शेप के बारे में या आपको इसी तरीके के रिएक्शंस के बारे में पढ़ना होगा। ठीक है, मैं एक बार फिर से आपको इरेज करके सारी चीज़ें जो है वो समझाने की कोशिश करता हूं। इसको आप सभी ने बना लिया है, जो मैं बता रहा हूं सबको समझ में आ रहा है? ज़्यादा तेजी से तो नहीं बता रहा हूं मैं। चलो ठीक है, अब चलो ठीक है, ये देखो यहां पे आप इस डायग्राम को देख सकते हो। ये क्या है? ये हमारा एक थैलेक्वाइड है। क्या है? एक थैलेक्वाइड है। देखो जैसे ना मैंने कहा नहीं, ये पूरा क्या होता है? ग्रेना होता है ना, यही तो बताया था कि पूरा क्या होता है? ग्रेना होता है। और ग्रेना में जो देखो अगर जो पार्ट, जैसे पूरा स्ट्रक्चर क्या है, ग्रेना है, और ग्रेना में ये एक की बात कर रहा है, तो एक जो थैलेक्वाइड होता है उसको यहाँ पे देखा तो जो किनारे किनारे है ना इसकी, ये ये क्या है, इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। क्या है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। और देखो इसी प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर आपको पिगमेंट सिस्टम टू और पिगमेंट सिस्टम वन देखने को मिलेगा। ठीक है, समझ रहे हो ना मेरी बात? देखो यहाँ पे यही इसी प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे इसको पिगमेंट सिस्टम टू और पिगमेंट सिस्टम वन आपको देखने को मिल रहा है। ठीक है ना, समझ रहे हो कि नहीं मेरी बात? तो जो भी रिएक्शंस की हम लोग बात कर रहे हैं वो रिएक्शन की बात हम किसके करेंगे? Pigment system one and pigment system two. और ये जो आपका जो ये वाला रीजन है, इसी के बीच में प्लास्टोक्यूनॉन आता है, जिसके बारे में हम बताएंगे अभी आपको। और उसके बाद इसी पे आपको एटीपी सिंथेटेज देखने को मिलता है, जिसका काम होता है एटीपी बनाना। तो कैसे बनेगा एटीपी वो भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो कुल मिलाकर के आपकी जो रिएक्शंस हो रही है वो कहां हो रही है? वो हो रही थैलेक्वाइड के मेम्ब्रेन में। कहां हो रही है? थैलेक्वाइड के मेम्ब्रेन में, ग्रेना के थैलेक्वाइड के मेम्ब्रेन पर, ग्रेना के थैलेक्वाइड के मेम्ब्रेन पर जो लाइट रिएक्शन हो रही है वो कहां हो रही है? ग्रेना के थैलेक्वाइड के मेम्ब्रेन पर हो रही है। ठीक है, मतलब जितने भी आपके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो आपके कहाँ सिचुएटेड हैं? वो थैलेक्वाइड में सिचुएटेड हैं। और जो रिएक्शंस आपको देखने को मिल रही है जेड स्कीम या फिर लाइट रिएक्शन, वो कहाँ हो रही है? ग्रेना के थैलेक्वाइड के मेम्ब्रेन पे हो रही है। ठीक है, ये एक लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन होती है। क्या होती है? लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन होती है, जिसको होने के लिए लाइट की जरूरत पड़ती है। यही होता है लाइट रिएक्शन। तो लाइट रिएक्शन होने के लिए दो पिगमेंट सिस्टम जरूरी हैं, the pigment system 1 and the pigment system 2। This was the first of all, आपको इसको समझ लेना है। लाइट रिएक्शन के लिए दो चीजें जरूरी हैं, pigment system 2 and the pigment system 1। ये बात आपको सबसे पहले अपने कान में घुसा लेनी है भाई, और उसके बाद आपको जो है इसको मैं अब थोड़ा सा अपने हिसाब से बनाता हूं। देखो यहां पे, तो सबसे पहली चीज जो है वो ये है कि भाई ठीक है सर, आपने कहा सर लाइट रिएक्शंस के लिए हमें जो है ज़रूरी है दो पिगमेंट सिस्टम, मान लिया सर आपकी बात। टू पिगमेंट सिस्टम आपको इसके लिए चाहिए, चाहिए रिएक्शंस के लिए, ठीक है। द पिगमेंट सिस्टम 2 जो कि क्या करता है, 680 नैनोमीटर की लाइट को, वेवलेंथ को कैप्चर करता है। पिगमेंट सिस्टम 2 बनाता कौन है, द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट मैं यहां लिख दे रहा हूं, अभी आपको आगे समझाऊंगा। Chlorophyll A, chlorophyll B, carotenoid, carotenoid, okay. अब यहां पे इसको, इसको ध्यान रखना है। And the other one is phycobilins लिख लेना, वैसे आपके सिलेबस में इसके बारे में नहीं, बट आप जानते रहो इसके बारे में, ठीक है। तो ये हमारा पिगमेंट सिस्टम 2 बनाता है, यही चीज सेम हमारा पिगमेंट सिस्टम 1 बनाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है ना। तो पिगमेंट सिस्टम ये मॉलिक्यूल बनाते हैं। इस मॉलिक्यूल में जो क्लोरोफिल ए होता है उसको हम लोग कोर मॉलिक्यूल के रूप में जानते हैं, या फिर इसी को हम लोग रिएक्शन सेंटर कहते हैं, ठीक है, समझ गए ना। और कैरोटीनॉइड और फाइकोबिलिन्स, कैरोटीनॉइड दो पार्ट में ब्रेक होते हैं या दो पार्ट से बने होते हैं। The first one is carotene and the second one is xanthophyll. Xanthophyll और कैरोटीन जो होते हैं is a important xanthophyll, इसके नीचे लिख लो xanthophyll make reaction centre safe, reaction centre safe from high intensity of light, high, high intensity of light, okay. तो इस मॉलिक्यूल को, सारे मॉलिक्यूल को हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं accessory pigment. Is what this is the accessory pigment. क्या कहते हैं, एसेसरी पिगमेंट। और इसी को हम लोग कहते हैं एंटीना मॉलिक्यूल।
Okay, so the first of all, बात बहुत ध्यान सुनना, हम लोगों ने काफी बड़ी बातें कर दी, काफी बड़ी बातें हैं ये, ठीक है ना, काफी बड़ी बातें। यहाँ पे हमने केवल पिगमेंट सिस्टम 2 के बारे में बात की हुई है, अभी हम पिगमेंट सिस्टम 1 को नहीं ले रहे हैं। This was the pigment system 2 and कुछ थैलेकॉइड मेम्ब्रेन के आगे बढ़ेंगे हम लोग तो आपको मिलेगा पिगमेंट सिस्टम 1। बीच में क्या था आपको मैंने क्या दिखाया था, प्लास्टोक्यूनॉन, बाद में बताऊँगा अभी इसके बारे में। So pigment system 2 have lots of things, जितनी भी चीजें आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। पिगमेंट सिस्टम 2 बनाने के लिए, पिगमेंट सिस्टम 2 बनाने के लिए पिगमेंट सिस्टम 2 are able, मतलब पिगमेंट सिस्टम 2 जो है ये क्यों है, क्योंकि यही वो जगह है जो सनलाइट को कन्वर्ट करेगा, जो सनलाइट के एब्जॉर्ब करता है पिगमेंट सिस्टम 2। ओके, वो ऐसा इसलिए करता है सनलाइट को absorb because it have some absorbing pigments like carotene, carotenoid, phycobilins and chlorophyll A, chlorophyll B, etcetera. समझ गए ना मेरी बात? पिगमेंट सिस्टम 2 एबल है लाइट को कैप्चर करने के लिए, क्योंकि उसके पास में ये सारे पिगमेंट्स मॉलिक्यूल्स मौजूद होते हैं। मौजूद होना बड़ी बात नहीं होती है, किस तरीके से मौजूद होते हैं ये होना बहुत बड़ी बात होती है। समझ रहे हो ना मेरी बात, मैं क्या कह रहा हूं? तो पिगमेंट सिस्टम 2 जो मैंने केवल एक नॉर्मल सा आपको गोला बना के दिखा दिया, नहीं भाई, ये ऐसा नहीं होता है। ये बात आप ध्यान में रखेंगे। लाइट रिएक्शन की हम लोग बात कर रहे हैं, लाइट रिएक्शन मतलब थैलेकॉइड ल्यूमेन में हो रही है, और ये सारी रिएक्शंस आपको जो भी देखने को मिलेगी ये थैलेकॉइड के मेम्ब्रेन पे होगी। कहां होगी? थैलेकॉइड के मेम्ब्रेन पे होगी। और लाइट रिएक्शन का मेन पर्पस क्या है आपको पता है। थैलेकॉइड में लाइट रिएक्शन का मेन पर्पस जो है वो पहले ध्यान में रखो, वरना मिस्टेक होगी। मेन पर्पस है लाइट रिएक्शन का, the first one is water molecule का ब्रेकडाउन। पर्पस को हमेशा ध्यान में रखो, भूलना नहीं है इसको, यही आपसे सवाल बनाएगा। Second one is light reaction का जो है वो है एटीपी सिंथेसिस करना, एंड थर्ड पर्पज है एनएडीपीएच को एनएडीपीएच प्लस में कन्वर्ट करना है, एनएडीपीएच प्लस एच प्लस में कन्वर्ट करना।
ये चार मेन बेसिक रोल हैं, जिसमें जो सबसे पहले रोल के बारे में अभी हम लोग बात करेंगे वो क्या करेंगे, वाटर मॉलिक्यूल का ब्रेकडाउन कैसे होता है, ये सबसे पहला रोल है। ठीक है, अभी हमको केवल क्या करना है, वाटर मॉलिक्यूल का ब्रेकडाउन करना है, बट वाटर मॉलिक्यूल का ब्रेकडाउन ऐसे नहीं होगा। ठीक है, उसके लिए पहले हमें क्या करना होगा, पिगमेंट सिस्टम बनाना होगा। ये सारी चीजें जितनी भी एक्टिविटी है ये तभी हो पाएँगी जब पिगमेंट सिस्टम टू बनेगा। और पिगमेंट सिस्टम टू बनाने के लिए क्या चाहिए, पहली बात तो आपको चाहिए भैया पिगमेंट। क्या चाहिए, पिगमेंट चाहिए, लाइक कैरोटीन चाहिए, फाइकोबिलिन चाहिए, क्लोरोफिल ए चाहिए और क्लोरोफिल बी चाहिए। हमारे पास सब है। अब चलो हम बनाते हैं पिगमेंट सिस्टम टू, आपको दिखाते हैं होता कैसे है। मेरे साथ लिखते चलना, स्क्रीनशॉट लेते चलना भाई, जैसा भी आपका जो भी मर्जी होगा आप करते चलना। ठीक है, नोट हो गया हो, समझ में आ रहा हो, कुछ पूछना हो उसमें पूछ लो हमसे। ठीक है, कहीं भी कंफ्यूजन हो, कुछ भी कंफ्यूजन हो, बेशक तौर पे आप इसको पूछिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, समझ रहे हो ना, कहीं पे भी कोई भी। भाई मैं चाहता हूं कि आपको फोटोसिंथेसिस आए और आप ये कहें कि भाई नहीं आपने ढंग की जगह पढ़ा है। ठीक है, मैं, मैं बेसिक में ही बताऊंगा आपको, मैं बहुत ज़्यादा नहीं बताऊंगा, क्योंकि यार ये जो फोटोसिंथेसिस है वो बहुत कोर लेवल पे है। अब यहाँ पे जैसे मैंने जेंथोफिल बताया ना, तो यहाँ पे एक जेंथोफिल साइकिल चलती, पर नहीं बताऊंगा आपको ना, बस जेंथोफिल आप ध्यान में रखो कि जेंथोफिल जो है वो अगर हाई इंटेंसिटी की लाइट है तो उससे हमारे रिएक्शन सेंटर को बचाने का काम करता है, मतलब क्लोरोफिल ए को बचाने का काम करता है। क्लोरोफिल ए को एसेसरी पिगमेंट में नहीं लिखेंगे, ये अलग होता है। चलो तब ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है ना, अब यहां पे हम लोग बात करते हैं रिएक्शन सेंटर, दिखाता हूं मैं आपको। देखो ये है हमारा पिगमेंट सिस्टम टू मान लेते हैं इसको, चाहे पिगमेंट सिस्टम टू मान लो चाहे पिगमेंट सिस्टम वन मान लो, दोनों दिखने में एक ही जैसे दिखेंगे आपको, बस लाइट जो है चाहे जैसे अलग अलग कैप्चर करें वो इनकी बात है। ठीक है ना, अब देखो यहां पे भाई आपको किनारे किनारे जो मॉलिक्यूल्स दिखाई दे रहे हैं, यही मॉलिक्यूल हैं कैरोटीनॉइड, क्लोरोफिल बी, यही सब यही सब हैं। ठीक है ना, समझ रहे हो मेरी बात की नहीं? तो यही सब वो मॉलिक्यूल हैं जो आपके कैरोटीनॉइड होते हैं। क्या होते हैं? कैरोटीनॉइड होते हैं। स्पेलिंग सही कर लेना। और इन्हीं मॉलिक्यूल्स को ना, इन्हीं मॉलिक्यूल्स को हम लोग एंटीना मॉलिक्यूल या फिर एसेसरी पिगमेंट वगैरह जो भी नाम होते हैं, बहुत सारे नाम होते हैं, इसको अपना समझ लेना, हम इनको नाम दे देते हैं।
अब कहोगे sir why the accessory pigment, क्या काम क्या है इसका? देखो एसेसरी पिगमेंट जो होता है इसका मेन बेसिक जो फंक्शन होता है ना वो ये होता है कि डायरेक्ट रिएक्शन सेंटर पे लाइट ना पड़े, क्योंकि जो लाइट की इंटेंसिटी होती है वो बहुत ही ज्यादा होती है और अगर इतनी इंटेंसिटी की लाइट अगर डायरेक्ट रिएक्शन पे पड़ गई तो रिएक्शन सेंटर जो क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल होता है हमारा वो दो बेसिक प्रोटीन पे बना होता है, जिस प्रोटीन का नाम है डी वन और डी टू। ये जो प्रोटीन है ना इसी पे हमारा क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल बना होता है। अगर गलती से ये डी वन और डी टू प्रोटीन ब्रेक हो गई तो क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल डिस्ट्रॉय हो जाएगा। मतलब कुल मिलाकर के अगर हाई इंटेंसिटी की लाइट आकर के पड़ी हमारे रिएक्शन सेंटर पे तो रिएक्शन सेंटर क्या हो जाएगा? खत्म, डिस्ट्रॉय हो जाएगा। इसीलिए आपको ध्यान में रखना है कि कभी भी हाई इंटेंसिटी की लाइट डायरेक्ट रिएक्शन सेंटर पे नहीं आनी चाहिए। अब वो क्यों नहीं आती? क्योंकि इस रिएक्शन सेंटर को चारों तरफ से एंटीना मॉलिक्यूल घेरे हुए रहते हैं। यही जो होते हैं जो डायरेक्ट सनलाइट को लाइट लेते हैं, यही वो पिगमेंट होते हैं जो डायरेक्ट सनलाइट से लाइट लेते हैं। इनको हम लोग बेसिकली लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स भी कहते हैं। जो ये किनारे किनारे पूरा जो एस्टिवेशन आपको देखने को मिल रहा है रिएक्शन सेंटर एंटीना मॉलिक्यूल, यही होता है हमारा light harvesting complex. Light harvesting complex जो होता है वो दोनों पिगमेंट सिस्टम पे देखने को मिलता है, फिर वो चाहे पिगमेंट सिस्टम टू हो, फिर वो चाहे पिगमेंट सिस्टम वन हो, क्योंकि पिगमेंट सिस्टम टू भी लाइट एब्जॉर्ब करता है सनलाइट को और पिगमेंट सिस्टम वन भी लाइट को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी रखता है। पिगमेंट सिस्टम टू पे जो वो पाया जाता है एलएससी, वो होता है एल एस सी टू, और जो पिगमेंट सिस्टम वन पे पाया जाता है वो होता है एल एस सी वन। ठीक है, सिंपली इसको आपको ध्यान में रखना है, कोई बहुत दिक्कत नहीं, नहीं पता है बस एलएससी बस याद रखो बस। ठीक है, मैं बोल, मेरा काम है यार बोल देना, ठीक है ना, क्योंकि जो बच्चा अगर मान लो कोई दूसरा बच्चा भी देखे तो वो कहे हाँ सर ने कुछ चीजें बताई हुई हैं, तो इसलिए मैं बोल देता हूँ। तो एलएससी जो होता है ये सभी कॉम्प्लेक्स जो बनते हैं इसमें बहुत सारी प्रोटीन इन्वॉल्व होती है, जिसके नाम में आपको आगे लिखा हुआ मिल जाएगा, नोट करना होगा कर लेना, नहीं करना हो ना करना, ठीक है, बस इतना ध्यान रखना। यही है हमारा पिगमेंट सिस्टम, ऐसा ही बनता है। और इस पिगमेंट सिस्टम में ये हमने पूरा का पूरा मॉलिक्यूल बनाया, जो बीच में मॉलिक्यूल है यही होता है हमारा क्लोरोफिल ए। तो आपको क्या दिखाई दे रहा है, डायरेक्ट सनलाइट को ये रिएक्शन सेंटर एब्जॉर्ब करते हैं और उसके बाद एक एक इलेक्ट्रॉन जो है वो एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक इस इलेक्ट्रॉन को पहुंचा देते हैं कहां पे, रिएक्शन सेंटर पे। मतलब कि जो मेन यहाँ पे आप इलेक्ट्रॉन वर्ड देख रहे हो, ये एक बहुत बड़ा वर्ड है। यहाँ पे ध्यान में रखना कि सारा खेला जो होता है वो किसका है? इलेक्ट्रॉन का है। क्योंकि अगर इलेक्ट्रॉन मूव करेगा तभी जाकर के आपका जो एटीपी है वो जनरेट हो सकता है, तभी हाइड्रोजन आयन का जो ग्रेडियंट है वो बन सकता है। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का बहुत बड़ा रोल है, ठीक है ना, समझ रहे हो कि नहीं मेरी बात? तो अब आप यहाँ पे ध्यान में रखो कि जो एनर्जी है वो डायरेक्ट रिएक्शन सेंटर पे नहीं जाती हुई आपको दिखाई दे रही है, वो एनर्जी सनलाइट की सबसे पहले आ रही है एसेसरी पिगमेंट पे और फिर वो ट्रांसफर हो रही है हमारे रिएक्शन सेंटर पे, कोर जगह पे, कोर मॉलिक्यूल पे, रिएक्शन सेंटर पे, क्लोरोफिल ए पे। समझ रहे हो कि नहीं? तो कभी भी एनर्जी डायरेक्ट नहीं जाएगी, हमेशा एनर्जी किस पे डिस्ट्रीब्यूट होकर के जाएगी। कैसी जाएगी? डिस्ट्रीब्यूट होकर के जाएगी। तो ये बात आपको हमेशा समझ में रखना है। तो ये है हमारा पिगमेंट सिस्टम टू। अब आप कहोगे सर ठीक है, एनर्जी मिल गई, इस एनर्जी को ये क्या करेगा? बेसिकली देखो क्या होता है, जैसा कि मैंने कहा कि केवल लाइट मिलने से काम नहीं चलता है, लाइट मिलने के बाद आप कौन सी मशीन चला रहे हो इससे काम चलता है। देखो यहाँ पे मेरी बात बहुत ध्यान सुनना सब लोग, आप सब लोग ने जानते हो कि डैम होता है, डैम, डैम से जो होता है पानी जब ऊपर से गिरता है तो पानी से बिजली पैदा होने का मतलब ये नहीं कि आप पानी रख दो और बिजली पैदा कर दो, नहीं मेरे भाई, उसके लिए क्या करना पड़ता है, पानी तो है मैं मान रहा हूं आपको, बट उस पानी को यूज किया जाता है किसी दूसरे ऑपरेटर को चल, ऑपरेटर्स को चलाने के लिए, तब जाकर के उससे एनर्जी दूसरी कन्वर्ट होती है। समझ रहे हो कि नहीं मेरी बात? यही चीज यहां पे है। यहां पे सनलाइट डायरेक्ट एनर्जी नहीं बनाएगा, सनलाइट को एनर्जी बनाने के लिए जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज की जरूरत है वो है इलेक्ट्रॉन एंड द प्रोटॉन. ये हमें कहां से मिलेगा? इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन हमें कहां से मिलेगा? सवाल ये आता है कि एटीपी बना, एटीपी बनाने, भाई एक बात बताओ, प्लांट अगर केवल धूप से ही बना लेता खाना तो फिर इसको क्लोरोफिल मॉलिक्यूल की क्या जरूरत थी, फिर उसको वाटर की क्या जरूरत थी? नहीं थी ना जरूरत। वो सिंपली उसको वाटर की तो कभी जरूरत पड़ती ही ना, अगर उसको खाना बनाने के लिए वाटर की रिक्वायरमेंट ना होती तो, तो हम वाटर को कभी बीच में लाते नहीं लाते ना। वा-, मतलब वाटर को अगर हमने बीच में लाया तो जरूर वाटर से हमें कुछ ना कुछ मिलता होगा, और उसी वाटर से हमें क्या मिलता है? Electron and hydrogen ion plus oxygen. अब शायद आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। रिएक्शन सेंटर में केवल सनलाइट के आ जाने से काम नहीं चलने वाला है, एटीपी जनरेट नहीं होगी, क्योंकि एटीपी को जनरेट करने के लिए कई अदर फैक्टर्स भी रिस्पॉन्सिबल हैं। समझ रहे हो कि नहीं मेरी बात?
केवल धूप की रोशनी से अगर काम चल जाता तो चला लो भाई काम, क्यों चलाना, क्यों आपको जेट स्कीम स्कीम चलाना, सब आप बना लो ना खाना, फिर खुद ही से बना लो, है ना। अगर आपको एटीपी डायरेक्ट मिल जा रही तब तो धूप, धूप तो फिर डायरेक्ट हमको भी दे दो ना यार धूप, तब तो ह्यूमन बीइंग को भी धूप दे दो, डायरेक्ट एनर्जी बना लेगा। ऐसा नहीं है, समझ रहे हो कि नहीं मेरी बात। वाटर मॉलिक्यूल का ब्रेकडाउन ये बहुत ही ज़्यादा कंपलसरी होता है, क्योंकि उसी से हमें इलेक्ट्रॉन मिलता है और उसी से हमें हाइड्रोजन आयन मिलता है, और इन्हीं इलेक्ट्रॉन और हाइड्रोजन आयन के मोमेंट के कारण ही एटीपी या एटीपी सिंथेटेज चैनल एक्टिवेट होते हैं और एटीपी जनरेट होती है। तो भैया हमें क्या चाहिए कंपलसरी रूप से? इलेक्ट्रॉन और साथ में हमें हाइड्रोजन आयन चाहिए। अब ये जो इलेक्ट्रॉन है और ये जो हाइड्रोजन आयन है, ये दोनों मिलेगा कहां से? ये दोनों मिलेगा हमें पिगमेंट सिस्टम टू पे, और किसके थ्रू मिल सकता है? वाटर मॉलिक्यूल के थ्रू मिलता है। किसके थ्रू मिलता है? वाटर मॉलिक्यूल के थ्रू। फिर क्या होता है कि प्लांट वाटर को एब्जॉर्ब करता है और एब्जॉर्ब करके उस वाटर मॉलिक्यूल को वो पहुंचा देता है रिएक्शन सेंटर टू के पास। किसके पास में? सॉरी, पिगमेंट सिस्टम टू के पास। अब हम लोग जो बात कर रहे हैं वो हम लोग बात कर रहे हैं पिगमेंट सिस्टम टू की। ये क्या काम करता है कि उस वाटर मॉलिक्यूल को लेकर के आता है पिगमेंट सिस्टम टू के पास। पिगमेंट सिस्टम टू जो है वो लाइट को एब्जॉर्ब करता है और इसी लाइट एब्जॉर्ब के कारण जो वाटर मॉलिक्यूल है वो वाटर की प्रेजेंस में ब्रेक हो जाता है। जब वो वाटर की प्रेजेंस में ये लाइट से जो, अ, लाइट की प्रेजेंस में जब वाटर मॉलिक्यूल का ब्रेकडाउन होता है तो लाइट मींस फोटो और वाटर मॉलिक्यूल का ब्रेकडाउन मींस लिसिस। लिसिस का मतलब होता है ब्रेकडाउन, फोटो का मतलब होता है लाइट। लाइट की प्रेजेंस में वाटर मॉलिक्यूल का ब्रेकडाउन कहलाता है फोटोलिसिस ऑफ वाटर। मतलब कि पिगमेंट सिस्टम टू के पास में लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स के पास में फोटोलिसिस ऑफ वाटर होता है, जिसमें वाटर मॉलिक्यूल ब्रेक हो जाता है and it's convert into four hydrogen ion plus four electron plus oxygen molecule release कर दी जाती है। तो यहां पे आपको क्या देखने को मिला कि यहां पे फोटोलिसिस ऑफ वाटर हुआ लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स के पास में, और यहां पे एक ऑक्सीजन बाहर निकली, मतलब कि ये हो गया ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स, मतलब कि ऑक्सीजन बाहर निकल रही है, इसलिए इस सेंटर को हम लोग बोलते हैं ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स। क्या बनता है? अच्छा, ये क्या पूछ रहे हो तुम? पिगमेंट सिस्टम टू तो बता दिए थे ना। क्या हुआ अंशिका, क्या प्रॉब्लम है?